इवनिंग, जय भीम साथियों, Ratan Lal बोल रहा हूँ। काम की बात लाल की क्लास में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama एपिसोड नंबर 201। जैसा कि आप जानते हैं कि 14 अक्टूबर 1956 को डॉक्टर अंबेडकर ने धर्मांतरण किया था और 15 तारीख को उन्होंने एक लंबा व्याख्यान दिया था। 190 नंबर से लेकर बानवे के बीच एपिसोड में जाएंगे तो दो खंड में वो भाषण मैंने आपके सामने रखा था। आज उस श्रृंखला की डॉक्टर अंबेडकर की भाषण के भाषण की आखिरी कड़ी है और मैं आपके सामने उनकी बातें रखना चाहता हूं कि धर्म परिवर्तन के बाद उन्होंने अपने अनुयायियों को क्या बोला, उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा कि बौद्ध धर्म में पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर प्रतिशत ब्राह्मण भिक्षु थे, ब्राह्मण भिक्षु थे, शूद्र और अन्य पच्चीस फीसदी थे। लेकिन भगवान बुद्ध ने कहा था, हे भिक्षुओं, तुम भिन्न भिन्न देश और जातियों से आए हो। नदियां जब अपने क्षेत्र में बहती हैं तो वे अलग-अलग बहती हैं, लेकिन जब वे सागर में मिलती हैं तो अपनी पहचान खो देती हैं। इस संघ में सब बराबर है। बौद्ध संघ एक सागर के समान है। सागर में मिल जाने के बाद गंगा या महानदी के पानी को पहचाना नहीं जा सकता। इस तरह से जब हम बौद्ध संघ में सम्मिलित होते हैं तो हम अपनी जाति को खो देते हैं और एक समान बन जाते हैं। इस बात को रखते हुए डॉक्टर अंबेडकर कहते हैं कि इस प्रकार की समानता का उपदेश केवल एक महान व्यक्ति ने दिया था और वह महान व्यक्ति भगवान बुद्ध हैं। और इसके बाद दर्शक दीर्घा से तालियों की गड़गड़ाहट आती है। आगे कहते हैं कि कुछ लोग सवाल पूछेंगे कि आखिर धर्मांतरण के लिए आपने इतना समय क्यों लिया, इन तमाम दिनों में आप क्या कर रहे थे? यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। धर्म को बदलना आसान काम नहीं है। यह एक व्यक्ति का मिशन नहीं है। जो कोई धर्म के बारे में सोचता है यह जानता है। दुनिया में बहुत इंपॉर्टेंट बात कर रहे हैं कि दुनिया में किसी के कंधे पर इतनी जिम्मेदारी नहीं है जितना मुझ पर है। अगर मुझे लंबा जीवन मिला, मिलता है तो मैं अपना काम पूरा करूंगा। दर्शक दीर्घा से पुनः जबरदस्त नारे की आवाज़ आती है, बाबा साहब अमर रहें, बाबा साहब अंबेडकर अमर रहें। फिर आगे कहते हैं डॉक्टर अंबेडकर कि कुछ लोग यह कहेंगे कि महार यदि बौद्ध बन जाते हैं तो क्या होगा। मैं उनसे कहता हूं कि उनको ऐसा नहीं कहना चाहिए।
उच्च और धनाढ्य वर्ग को धर्म की जरूरत महसूस नहीं होगी। उनके बीच के अफसरों के पास रहने के लिए बंगले हैं, सेवा करने को नौकर चाकर हैं, उनके पास पैसा है, संपत्ति है और सम्मान है। ऐसे लोगों को धर्म के बारे में सोचने की क्या ज़रूरत है? कोई ज़रूरत नहीं है। धर्म गरीब के लिए ज़रूरी है। धर्म उत्पीड़ितों, Dalit लोगों के लिए आवश्यक है। गरीब आदमी आशा पर ही जिंदा रहता है। जीवन का आधार आशा है। अगर आशा नहीं रहती तो जीवन का क्या होगा? धर्म व्यक्ति को आशावान बनाता है और गरीबों तथा दलितों को संदेश देता है कि भयभीत मत हो, यह अवश्य होगा। गरीब और Dalit इसलिए धर्म से चिपके रहते हैं। कार्ल मार्क्स ने भी कहा था, heart of the heartless people, soul of the soulless people. आगे ये यूरोप में ईसाई धर्म के प्रचार का हवाला देते हैं और हवाला देते हुए कहते हैं कि यूरोप में ईसाई धर्म ने प्रवेश किया तब रोम और पड़ोसी देश की स्थिति खराब थी, बुरी थी। लोगों को पर्याप्त भोजन नहीं मिलता था, गरीबों के बीच खिचड़ी बांटी जाती थी। ईसा के अनुयायी कौन बने? गरीब और Dalit. यूरोप के गरीब और निचले तबके लोग ईसाई बन गए। गिब्बन ने कहा था, इतिहासकार गिब्बन, कि ईसाइयत भिखारियों का धर्म है। कहते हैं डॉक्टर अंबेडकर कि गिब्बन इसका उत्तर देने के लिए जीवित नहीं कि ईसाई धर्म यूरोप में सबका धर्म कैसे बन गया, अन्यथा उनको इसका उत्तर देना चाहिए था। फिर आगे कहते हैं कि कुछ लोग कहेंगे कि बौद्ध धर्म महारों और मांगों का धर्म है। ब्राह्मण लोग भगवान को, मतलब गौतम बुद्ध को, भो गौतम अर्थात अरे गौतम कहकर पुकारते थे। भगवान बुद्ध को ब्राह्मण इसी तरह से चिढ़ाते थे। उनको देखना चाहिए, अब बड़ा बढ़िया एग्जाम्पल देते हैं कि उनको देखना चाहिए कि विदेशों में राम, कृष्ण और शंकर की मूर्तियां यदि बेची जाएं तो कितनी बिकती हैं। इसके विपरीत यदि भगवान बुद्ध की मूर्ति बेचने के लिए रखी जाती है तो एक भी मूर्ति नहीं बचेगी। फिर जोरदार तालियां। इसलिए मोदी साहब भी कहते हैं कि मैं बुद्ध की धरती से आया हूँ। भारत में यह बहुत है, कुछ चीज़ बाहर जाकर दिखाइए, दुनिया में जाना पहचाना नाम बुद्ध का है, तो इस धर्म का प्रचार कैसे रोका जाएगा।
आगे कहते हैं कि हम अपने रास्ता रास्ते पर चलेंगे, आप अपने रास्ते पर चलिए। हमने अपना रास्ता पा लिया है। यह आशा का दिन है, यह उत्थान और उन्नति का मार्ग है। यह नया रास्ता नहीं है, यह कहीं से लिया गया नहीं है, यह रास्ता यहीं से है, यह पूर्णतया भारतीय है। भारत में बौद्ध धर्म 2000 साल से जीवित है। सच तो यह है कि हमें कहने कि हमें खेद है कि हमने बौद्ध धर्म पहले ग्रहण क्यों नहीं किया। भगवान बुद्ध की शिक्षाएं अमर हैं, लेकिन भगवान बुद्ध ने ऐसा दावा नहीं किया था। समय के परिवर्तन के साथ परिवर्तन का प्रावधान है। यह उदारता किसी अन्य धर्म में नहीं। आगे बौद्ध धर्म के कारणों की व्याख्या करते हैं और कहते हैं कि बौद्ध धर्म को ग्रहण करते समय, स्वीकारते समय हमें यह बातें ध्यान रखनी चाहिए कि कोई यह नहीं कह सकता कि बौद्ध धर्म के सिद्धांत अस्थायी हैं। आज 2000 साल बाद भी सारा विश्व बौद्ध धर्म का आदर करता है। अमेरिका में 2000 बौद्ध संस्थाएं हैं। इंग्लैंड में 3 लाख रुपए की लागत से बौद्ध विहार का निर्माण किया गया है। जर्मनी में 3 से 4 हज़ार बौद्ध संस्थाएं हैं। बुद्ध के सिद्धांत अमर हैं। फिर भी बुद्ध ने यह दावा नहीं किया कि यह भगवान का धर्म है। बुद्ध ने कहा कि उसके पिता एक साधारण व्यक्ति थे और माँ एक साधारण स्त्री। यदि यह धर्म आपके विवेक को सही लगता है तो इसे स्वीकार करिए। किसी अन्य धर्म में ऐसी उदारता देखने को नहीं मिलेगी। अब धर्म के आधार की व्याख्या करते हैं और कहते हैं कि बौद्ध धर्म का मूल आधार क्या है। बौद्ध धर्म और अन्य धर्मों में भारी अंतर है। दूसरे धर्मों में परिवर्तन करना संभव नहीं है क्योंकि वे मनुष्य को ईश्वर से जोड़ते हैं। अन्य धर्म यह उपदेश देते हैं कि प्रकृति को ईश्वर ने पैदा किया है। आकाश, वायु, चंद्रमा, सूरज आदि सब की रचना ईश्वर ने की है। भगवान ने हमारे करने के लिए कुछ नहीं छोड़ा है, इसलिए हमें भगवान की पूजा करनी चाहिए। दूसरी तरफ बौद्ध धर्म में ईश्वर और आत्मा का कोई स्थान नहीं है।
भगवान बुद्ध ने कहा, समस्त विश्व में दुख है, संसार में दुखी दुख है, नब्बे प्रतिशत लोग दुख झेल रहे हैं। इन गरीब और उत्पीड़ितों लोगों को, उत्पीड़ित लोगों को दुख से मुक्त करना ही बौद्ध धर्म का लक्ष्य है, प्रमुख काम है। कार्ल मार्क्स उससे अलग क्या कहते हैं जो बुद्ध कह रहे हैं? भगवान बुद्ध ने कुछ भी टेढ़े मेढ़े ढंग से नहीं कहा। भाइयों, मैं आपसे जो कहना चाहता था वो कह चुका। यह धर्म हर मामले में परिपूर्ण है, इस पर कोई दाग नहीं है। हिंदूवाद के सिद्धांत ऐसे हैं जिनसे कोई उत्साह पैदा नहीं हो सकता। हजारों साल से आज तक हमारे समाज में एक भी स्थान स्नातक या शिक्षी, शिक्षित व्यक्ति पैदा नहीं हुआ। अपना अनुभव साझा करते हुए कहते हैं डॉक्टर अंबेडकर कि <clears throat> मुझे यह बताने में कोई झिझक नहीं कि मेरे स्कूल में जो एक औरत औरत झाड़ू लगाती थी वह मराठा थी, वह मुझे छूती नहीं थी। मेरी माँ कहती थी कि बड़े व्यक्ति को मामा कहना चाहिए। मैंने अध्यापक, मैंने अपने अध्यापक, मैंने डाकियों को मामा कहता था। इस बात पे लोगों ने जोर से हंसी लगाई। बचपन में मुझे अपने स्कूल में प्यास लगी, अपनी पूरी व्यथा कह रहे हैं डॉक्टर अंबेडकर। मैंने अपने अध्यापक से कहा, अध्यापक ने मेरे लिए एक चपरासी बुलाया और उसने मुझे नल तक ले जाने को कहा। हम नल तक गए, चपरासी ने नल खोला, मैंने पानी पिया। स्कूल में आमतौर पर मुझे पानी पीने को नहीं मिलता था। बाद में मेरे पास जिला जज बनने का प्रस्ताव आया, लेकिन मैं उस तरह के काम के प्रति आस्थावान नहीं था। मेरी समस्या थी कि मेरे भाइयों का मिशन कौन आगे बढ़ाएगा, इसलिए मैं उस बंधन में नहीं पड़ा। आगे कहते हैं कि व्यक्तिगत रूप से, व्यक्ति के तौर पर मेरे लिए इस देश में कुछ भी असंभव नहीं है कि आपके सिर पे ब्राह्मण वैश्य क्षत्रिय ऊपर बैठाए हुए हैं, वे नीचे गिरेंगे, यही असली सवाल है। अतः आपको इस धर्म से संबंधित पूरी जानकारी देना मेरा कर्तव्य है। पुस्तकें लिख, पुस्तकें लिखकर मैं आपके सारे संदेहों और सारी आकांक्षाओं को, आशंकाओं को समाप्त कर दूंगा और आपको पूर्ण ज्ञान की अवस्था तक ले जाने का प्रयास करूंगा। कम से कम इस समय तो आपको मुझ पर विश्वास करना चाहिए।
परंतु आपका उत्तरदायित्व बड़ा है। आपका आचरण ऐसा होना चाहिए कि दूसरे लोग आपका आदर सम्मान करें। यह नहीं सोचिए कि इस धर्म का अर्थ यह है कि अपने गले में लाश बांधकर अकड़ जाएं। हमें बौद्ध धर्म का पालन सबसे अच्छे ढंग से करने का संकल्प करना चाहिए। यह नहीं होना चाहिए कि महार लोगों ने बौद्ध धर्म को अपमानित किया है। हमें दृढ़ संकल्प रखना चाहिए। अगर हम यह प्राप्त कर लेते हैं तब हम अपने राष्ट्र की ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व में फले फूलेंगे, क्योंकि विश्व को केवल बौद्ध धर्म ही मुक्ति दिलाएगा। जब तक न्याय नहीं है विश्व में शांति नहीं होगी। यह नया रास्ता उत्तरदायित्वों से भरा है। नौजवानों को यह ध्यान रखना चाहिए कि हमने कुछ संकल्प लिए हैं और कुछ इच्छाएं प्रकट की हैं। उनको स्वार्थी और आलसी नहीं बनना चाहिए। हमें यह तय करना चाहिए कि हम अपनी आय का कम से कम बीसवां हिस्सा इस उद्देश्य के लिए दें। मैं अपने साथ आप सबको लेना चाहता हूँ। प्रारंभ में तथागत ने थोड़े से लोगों को दीक्षा दी थी और उनको निर्देश दिया था, उस धर्म का प्रचार करो। उसके पश्चात यश और उनके 40 मित्रों ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था। यश धनी परिवार से था। भगवान बुद्ध ने उससे कहा था कि यह धर्म किस तरह का है, तो धर्म की परिभाषा देते हुए कहा था, Bahujan हिताय Bahujan सुखाय। तथागत ने अपने धर्म का प्रचार प्रचार करने का मार्ग उस समय की परिस्थितियों के अनुसार तय किया था। अब हमें अपनी कार्यविधि तैयार करनी है। इस धर्मानुष्ठान के पश्चात प्रत्येक को दीक्षा देनी है, प्रत्येक व्यक्ति को दीक्षित करना है। मैं घोषणा करता हूं कि प्रत्येक बौद्ध को दीक्षा देने का अधिकार है। बौद्धों और आमंत्रितों की तालियों के बीच डॉक्टर अंबेडकर ने अपना भाषण समाप्त किया और भीड़ में, दर्शक दीर्घा में खुशी के आंसू छलक गए। साथियों, ये था तीन खंड में मैंने डॉक्टर अंबेडकर का भाषण आपको सुनाया है। मेरी इच्छा सिर्फ ये है कि मैं अपने हिस्से का काम कर रहा हूँ। AmbedkarNama को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इसको टेक्नोलॉजिकली भी बहुत इम्प्रूव किया जाए। शुक्रिया साथियों। Keep watching and sharing AmbedkarNama. Thank you. Good night.